हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं भोली और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल cook with Bholi में। आज हम लौकी का सूप और लौकी का जूस दोनों ही बनाएंगे इस वीडियो में। आप सभी तो जानते ही हैं कि लौकी कितनी फ़ायदेमंद होती है हमारे स्वास्थ्य के लिए। जितनी भी मौसमी फल और सब्जियां हैं वो तो बहुत ही फ़ायदेमंद होती है हमारे सेहत के लिए। ये बीमारियों से लड़ने में मदद भी करती है और उनसे हमें निजात भी देती है। ठंडी का जो मौसम है, अभी लौकियाँ तो बहुत आ रही है मार्केट में, तो आप लोग ज़रूर बना करके देखिए ये वाली रेसिपी, आप सभी को बहुत पसंद आएगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक लौकी लिया है, ये लगभग आधा किलो है। अब इसका छोटा सा हिस्सा काट लेंगे हम। और सबसे पहले तो मैं इसका जूस बना रही हूँ। इतना सा लौकी में 2 ग्लास के जितना जूस मैं बना लूँगी। छिलका निकालना उतना ज़रूरी भी नहीं है, आप चाहे तो निकालिए, नहीं तो इसके साथ भी पीस सकते हैं आप। अब इसे रफली काट लेंगे हम और एक मिक्सी के जार में डाल करके इसमें 6-7 काली मिर्च का दाना है। आपके पास अगर पुदीना की पत्तियां हैं तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं, इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और गैस वैस की समस्या जो होती है वो भी ठीक हो जाती है इससे। थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे पीस लेंगे बारीक। अब एक छन्नी लेंगे और इसे अच्छे से छान लेंगे। जो भी ये खुरदुरा सा जो मोटा मोटा हिस्सा बच गया है उसे हम निकाल देंगे। अब इसमें थोड़ा सा स्वाद अनुसार काला नमक डालेंगे। इसमें मैंने नींबू का रस भी डाला है, वो दिखाना भूल गई थी, तो आप ज़रूर डालिए नींबू अगर है तो। और इसे आप इंजॉय कीजिए सुबह सुबह खाली पेट में। तो ये लौकी का जूस जो होता है वात, पित्त और कफ से छुटकारा भी दिलाता है। वजन घटाने के लिए भी बहुत ही उपयोगी है ये। यूरिक एसिड भी कंट्रोल करता है, साथ में ये पाचन में भी बहुत मदद करता है। और जो हार्ट के पेशेंट हैं उनके लिए तो ये वरदान ही है, क्योंकि जो ब्लॉकेज होती है ना उसे भी ये ठीक करता है और लीवर भी स्वस्थ रखता है। तो आप लोग ज़रूर इसे बनाइए और अपने पूरे परिवार के साथ में इसे एंजॉय कीजिए। और अब हम सूप बनाएंगे। अब इसके लिए आधा बचा हुआ जो लौकी था उसे ही मैं यूज़ कर रही हूँ जो सूप के लिए। इसे भी मैंने छीला नहीं है, इसे रफली बस काट लेंगे। अगर इसमें बीज है तो आप हटा सकते हैं बीज को, या ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हम इसे बाद में छान लेंगे। तो मैंने बड़े बड़े पीस में इसे काट लिया है। साथ ही 3 टमाटर है, टमाटर अच्छे पके हुए लाल लाल लेंगे हम, इसे भी रफली चॉप कर लेंगे। लगभग 10-11 दाने हैं यहाँ पर काली मिर्च के। 1 इंच अदरक का टुकड़ा है, 5-6 कली लहसुन है। लहसुन आप नहीं खाना चाहते तो आप इसे हटा भी सकते हैं। अब एक कुकर लेंगे, कुकर में घी या तेल आप जो डालना चाहते हैं थोड़ा सा डाल लीजिए, 1 चम्मच जितना। उसमें सबसे पहले लहसुन, काली मिर्च, अदरक कटी हुई, तेज़पत्ता, दालचीनी, जो भी चीज़ें हमने ली हैं वो सारी इसमें डाल देंगे। जैसे ये सारी चीज़ें अच्छे से भून जाए इसमें हम लौकी और टमाटर डाल देंगे और इसे चलाते हुए 2 मिनट के लिए बस भून लेंगे थोड़ा सा। लौकी का सूप बहुत ही टेस्टी बनती है, आप ज़रूर एक बार ट्राई करके देखिए इसे। और बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आएगी और उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि आपने इसे लौकी से बनाया और वे बहुत खुश होकर के पियेंगे। तो जिन्हें लौकी नहीं पसंद है तो आप इस तरह सूप बना करके दीजिए, गारंटी है कि वो ज़रूर पियेंगे। 4-5 सीटी आने तक हम इसे पका लेंगे, कुकर बंद कर देंगे। और तो देखिए अच्छे से पक चुकी है। अब हम एक छन्नी लेंगे, उसमें इसे निकाल देंगे सारा। थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दें। जैसे ही ठंडा हो जाए इसे हम मिक्सी के जार में डालेंगे और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। इसका जो पानी है उसे हमें फेंकना नहीं है। और एक छन्नी लेंगे, इसी में पेस्ट हम डाल करके इसे भी छान लेंगे। तो ये मोटी छेद वाली जो छन्नी होती है उससे अच्छे से छन जाती है। और हमने जो इसमें डाला था तेज़पत्ता, दालचीनी और काली मिर्च वगैरह, उसके छोटे छोटे पीस है यहाँ पे, तो आप पहले ही निकाल दीजिए और नहीं तो फिर इसे साथ में ही पीसने दीजिए। अब ये अच्छे से छन चुकी है, जो वेस्ट है उसे हम निकाल देंगे अलग। और एक कढ़ाई, जिस कढ़ाई में हमें पकाना है उसी कढ़ाई में मैंने छान लिया था इसे। अभी अच्छे से छन चुकी है तो कढ़ाई हम गैस पर रखते हैं और इसे थोड़ा सा गर्म होने दें, क्योंकि सूप गरम गरम ही पीने में मज़ा आता है। इसमें स्वाद अनुसार काला नमक डालेंगे अब, और गर्मा गर्म सूप तैयार है। तो आप इंजॉय कीजिए इसे फैमिली के साथ। बहुत टेस्टी बनी है हमारी सूप। आप सबको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में बताइए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।